दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कोलकाता वर्सेज राजस्थान के बीच ड्रीम इलेवन प्रेडिक्शन के बारे में और इन दोनों टीमों के बीच एनालिसिस करेंगे और देखेंगे क्या होने वाला है दोस्तों आज का पिच रिपोर्ट, किस प्लेयर को अपने टीम में रखना चाहिए, किस प्लेयर को ड्रॉप करना चाहिए और कौन से प्लेयर को कैप्टन और वाइस कैप्टन करना चाहिए। सारी चीज़ों को हम आज के इस वीडियो में जानेंगे। उससे पहले चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहली बात, अभी तक अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों टॉस के बाद जो भी अपडेट आता है वो मैं आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर देता हूं। जैसे दोनों टीमों का playing eleven, final pitch report और दोस्तों ग्रांड लीग की जो टीम होती है फाइनल टीम, वो मैं आपको टेलीग्राम पर ही प्रोवाइड कर देता हूँ। तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। और हाँ दोस्तों, मेरे नाम से कई फैक चैनल बन चुके हैं तो उससे बच के रहना, कोई भी पैसे मांगे बिल्कुल भी मत देना। तो गाइस देखिए, आज का जो मैच है वो राजस्थान वर्सेस कोलकाता के बीच मैच होने वाला है और ये मैच आईपीएल 2022 का मैच नंबर सैंतालीस खेला जाएगा। ये मैच स्टार्ट होगा शाम को साढ़े सात बजे से। अब दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर वेन्यू की, तो देखिए ये जो मैच खेला जाएगा ये वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में खेला जाएगा। अब दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ का पिच एंड कंडीशन के बारे में, तो देखिए ये ओवरऑल बैटिंग पिच होने वाला है दोस्तों। और यहाँ पर दोस्तों जो बॉलर है फास्ट बॉलर, उसको ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा। और दोस्तों जो स्पिनर है वो गेम में आने लगे हैं, तो फिलहाल स्पिनर जो है वो एक दो विकेटें लेकर जा सकता है, लेकिन ज़्यादा सपोर्ट यहाँ पे फास्ट बॉलर को मिलेगा और यहाँ पर रन काफ़ी अच्छा बन सकता है दोस्तों। अगर हम इस ग्राउंड पे बात करें एवरेज स्कोर की, तो देखिए यहाँ पर जो भी टीम पहले बैटिंग करेंगी वो एक सौ अठहत्तर से लेकर एक सौ चौरासी रन तक स्कोर कर पाएगी दोस्तों। दोस्तों अगर हम बात करें बॉलिंग सेक्शन की, तो देखिए यहाँ पर फास्टर को सड़सठ परसेंट सपोर्ट मिलेगा और स्पिनर को मात्र तैंतीस परसेंट। तो इस चीज़ का ध्यान में रखना दोस्तों। आगे अगर हम बात करें इन दोनों टीमों के बीच जो रिसेंट परफॉर्म है दोस्तों, देखिए यहाँ पर राजस्थान की टीम जो है टोटल नौ मैचें खेली है, जिसमें से छः मैच विन करी है और मात्र तीन मैच लॉस करी है। यहीं अगर हम बात करें दोस्तों KKR की, तो यहाँ पर देखिए KKR ने भी टोटल नौ मैच खेली है, जिसमें से छः मैच लॉस करी है दोस्तों और मात्र तीन मैच ही विन करी है। तो इस चीज़ का ध्यान में रखना दोस्तों। अब अगर हम बात करें टॉस की, तो देखिए जो भी टीम यहाँ पे टॉस जीतेगी वो पहले फील्डिंग करना चाहेगी, क्योंकि दोस्तों ये मैच जो है थोड़ा सा रात हो जाएगा मैच में, तो यहाँ पर ड्यू आने की संभावना ज़्यादा है, इसलिए कोई भी टीम टॉस जीतकर पहले फील्डिंग करेगी। तो चलिए अब हम चलते हैं यहाँ पर ड्रीम इलेवन की तरफ और देखते हैं क्या होने वाला है हमारा आज का टीम। अब दोस्तों हम सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों बैटिंग ऑर्डर की, कौन सा प्लेयर जो है ओपनिंग बैटिंग करेगा, कौन सा player first down second down में बैटिंग करेगा और यहाँ से जो बॉलर है दोस्तों कौन सा बॉलर डेथ ओवर में बॉलिंग करेगा और ओपनिंग बॉलिंग करेगा, ताकि हमें टीम बनाने में थोड़ी सी आसानी हो जाए।
अब दोस्तों अगर हम सबसे पहले यहाँ पे बात करें राजस्थान की तरफ से, देखिए राजस्थान की तरफ से जो ओपनिंग करेंगे यहाँ से जोस बटलर और दोस्तों देवदत्त पडिक्कल ये ओपनिंग करेंगे। उसके बाद जो फर्स्ट डाउन पे बैटिंग करने आएंगे वो संजू सैमसंग। उसके बाद जो बैटिंग करने आएंगे चौथे डाउन पे वो है डी मिचेल। उसके बाद पाँचवें डाउन पे अश्विन और छठे डाउन पे यहाँ पे सिमरन हिटमायर। तो कुछ इस तरह से बैटिंग होने वाला है दोस्तों राजस्थान रॉयल्स का। और यहाँ से जो सातवां डाउन की बात करें तो रियान पराग आएंगे। उसके बाद आठवें डाउन पे यहाँ से बॉलर आएगा दोस्तों बैटिंग करने के लिए, ठीक है। लेकिन यहाँ तक दोस्तों बैटिंग जा नहीं पाती है क्योंकि यहाँ पर जो है जोस बटलर और पडिक्कल ही अच्छे खासे रन कर रहे हैं दोस्तों, ठीक है। अब अगर हम बात करें यहाँ से बॉलर की, तो देखिए जो ओपनिंग बॉलिंग करेंगे ट्रेंट बोल्ट और कुलदीप सेन, या फिर यहाँ पे ट्रेंट बोल्ट या फिर प्रसिद्ध कृष्णा, ये दोनों दोस्तों ओपनिंग बॉलिंग करेंगे। और यही दोनों बॉलर दोस्तों डेथ ओवर में भी बॉलिंग करेंगे, ट्रेंट बोल्ट और कुलदीप सेन। उसके बाद बात करें जो मिडिल ओवर में बॉलिंग करेंगे चहल, प्रसिद्ध कृष्णा और यहाँ से दोस्तों अश्विन, ये तीनों जो है मिडिल ओवर में बॉलिंग करने आते हैं। अब दोस्तों अगर हम बात करें यहीं से दोस्तों कोलकाता के टीम की तरफ से, ठीक है, तो कोलकाता से जो ओपनिंग बैटिंग करेंगे दोस्तों वो है यहाँ से एरोन फिंच और उसके बाद वेंकटेश्वर अय्यर, ये दोनों ओपनिंग करेंगे। उसके बाद जो फर्स्ट डाउन पे बैटिंग करने आएंगे वो है श्रेयस अय्यर, ये दोस्तों फर्स्ट डाउन पे बैटिंग करने आते हैं। उसके बाद जो सेकंड डाउन पे बैटिंग करने आते हैं दोस्तों यहाँ है बी इंद्रजीत, ये विकेट कीपरिंग भी करेंगे दोस्तों कोलकाता की तरफ से, ये चौथे डाउन पे बैटिंग करने आएंगे। उसके बाद जो पाँचवें डाउन पे बैटिंग करने आएंगे नीतीश राणा, और उसके बाद जो छठे डाउन पे बैटिंग करने आएंगे दोस्तों आर सिंह, और उसके बाद ही यहाँ पे आंद्रे रसल और सुनील नारायण आएंगे बैटिंग करने के लिए। अब इन सब प्लेयर में से कभी भी किन्हीं को भी प्रमोट किया जा सकता है, तो इसके लिए दोस्तों ध्यान रखना इस चीज़ को। अब अगर हम बात करें यहीं से दोस्तों कलकत्ता की तरफ से बॉलिंग ऑर्डर की, तो देखिए यहाँ पर जो बॉलिंग करेंगे, जो ओपनिंग बॉलिंग करेंगे वो उमेश यादव और यहाँ से दोस्तों टीम साउदी, टीम साउदी या तो फिर यहाँ से एच राणा, उमेश यादव और यहाँ से एच राणा, ये दोनों दोस्तों ओपनिंग बॉलिंग करेंगे। और उसके बाद जो डेथ ओवर में है यही दोनों बॉलर जो है वो डेथ ओवर में भी बॉलिंग करेंगे। अब अगर जो मिडिल ओवर में बॉलिंग करने आएंगे दोस्तों ये है टीम साउदी और यहाँ से सुनील नारायण और आंद्रे रसल, ये सब जो है डेथ ओवर में बॉलिंग भी करने के लिए आते हैं। खास करके यहाँ जो आंद्रे रसल है इनसे तो इन लास्ट ओवर में ही बॉलिंग कराया जाता है, तो इस चीज़ का ध्यान में रखना। अब दोस्तों चलिए मैं यहाँ पर अपना टीम क्रिएट करता हूँ दोस्तों। अब दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ से विकेट कीपर सेक्शन की। देखिए विकेट कीपर सेक्शन में आपको तीन प्लेयर देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले है जोस बटलर, दूसरा है संजू सैमसंग और तीसरा है बाबा इंद्रजीत। देखिए यहाँ पे संजू सैमसंग और यहाँ पे जोस बटलर, ये दोनों काफ़ी खतरनाक खिलाड़ी है दोस्तों, ठीक है। काफ़ी अच्छा अभी स्कोर कर रहे हैं हर मैच में, काफ़ी अच्छा इनका परफॉर्म भी है। तो यहाँ से मैं बटलर और सैमसंग को ले लेता हूँ अपने टीम में, चाहो आप तो बाबा इंद्रजीत को भी रख सकते हो। आगे मैं यहाँ से बैट्समैन की सेक्शन की बात करूँ दोस्तों, यहाँ से मैंने बैट्समैन सेक्शन से श्रेयस अय्यर को ले लिया है।
देवदत्त पडिक्कल को ले लिया है और यहाँ से दोस्तों मैंने एरोन फिंच या फिर नीतीश राणा में से किसी एक को ले लूँगा। फिलहाल अभी मैं दोस्तों एरोन फिंच के साथ गया हूँ। आप चाहो दोस्तों एरोन फिंच को ड्रॉप करके यहाँ से आप रिंकू सिंह को भी रख सकते हो। ये मिडिल ओवर में दोस्तों बैटिंग करने आएंगे, ठीक है। और ये कैचिंग पोजीशन पर रहते हैं दोस्तों, दो तीन कैच पकड़ के ये पॉइंट दे देते हैं। तो फिलहाल ये चलो मैं यहाँ से तीन प्लेयर को अपने टीम में रख लिया हूँ। आगे है यहाँ पे हेटमायर, नीतीश राणा, फिंच और वेंकटेश्वर अय्यर, इन सबको भी चाहो तो अपनी टीम में आप रख सकते हो। आपका दिल और दिमाग जिसके साथ बोले आप उसके साथ चले जाना। आगे बात करें यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन की। देखिए ऑलराउंडर सेक्शन में आपको Andre Russell, Ravindra Chand Ashwin, Sunil Narine, Riyan Parag, D Mitchell यहाँ पर आपको दिख जाएंगे। फिलहाल अभी मैं यहाँ से दो से तीन प्लेयर के साथ जाना चाहूँगा दोस्तों। आंद्रे रसल और सुनील नारायण, ये दोनों को मैं अपने टीम में रख लेता हूँ दोस्तों। आगे है यहाँ पे अश्विन, चाहो तो आप इनको भी अपनी टीम में रख सकते हो। ये आजकल बॉलिंग से भी विकेट लेकर दे रहे हैं और दोस्तों बैटिंग भी कर पा रहे हैं, तो आप इनको टीम में अपने रख ही लेना। आगे बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन की। यहाँ पे है दोस्तों युजवेंद्र चहल, ठीक है, इनको मैंने अपनी टीम में रख लिया है। बाकी यहाँ पे बात करें उमेश यादव की, पचहत्तर परसेंट सिलेक्शन है दोस्तों, हमने इसको अपने टीम में रख लिया है। आगे बात करें यहाँ प्रसिद्ध कृष्णा, इसको भी मैंने अपने टीम में रख लिया है। आप चाहो आपके पास एक ऑप्शन है, ट्रेंट बोल्ट है, टीम सऊदी है, कुलदीप सेन है। यहाँ पर दोस्तों इन सब प्लेयर को आप अपने टीम में रख सकते हो। फिलहाल मैं अभी इन तीन प्लेयर को अपने टीम में रख लिया हूँ। तो कुछ इस तरह से दोस्तों मेरा टीम होने वाला है आज का। ये टीम दोस्तों फाइनल टीम नहीं है, अगर लाइन आउट होने के बाद यहाँ पर कुछ प्लेयर ऐसा है जो नहीं खेल सकते हैं तो मैं उनको चेंज कर दूंगा दोस्तों, और फाइनल पिच रिपोर्ट आने के बाद ही मैं अपना फाइनल टीम बनाऊंगा। फिलहाल अगर आपको ये टीम अच्छा लगता है तो आप ये इस टीम के साथ जा सकते हो। अब दोस्तों बात करें अगर कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो देखिए इस मैच में जो फाइनल कैप्टन और वाइस कैप्टन के लायक है यहाँ पे संजू सैमसन और जोस बटलर, इन दोनों में से आप किसी को भी कैप्टनशिप कर सकते हो दोस्तों। बात करें देखो यहाँ पे बैटिंग सेक्शन की, तो देखिए यहाँ पे श्रेयस अय्यर और पडिक्कल, ये दोनों भी काफ़ी बेस्ट प्लेयर हैं दोस्तों कैप्टन और वाइस कैप्टन के। आगे बात करें यहाँ पे दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन में सुनील नारायण, आंद्रे रसल और अश्विन। आप चाहो तो यहाँ पे रसल को या फिर अश्विन को भी कर सकते हो। नीचे बॉलर में चहल, प्रसिद्ध कृष्णा, उमेश यादव, ये तीनों दोस्तों काफ़ी अच्छे विकेट टेकर बॉलर हैं, इनको भी आप कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप कर सकते हो। फिलहाल दोस्तों इस मैच में मेरा जो कैप्टन और वाइस कैप्टन होने वाला है दोस्तों, अभी फ़िलहाल मैं यहाँ पे कैप्टन दूंगा दोस्तों जोस बटलर को, और जो यहाँ पे वाइस कैप्टन होने वाला है वो मैं यहाँ से दूंगा दोस्तों प्रसिद्ध कृष्णा को। तो कुछ इस तरह से मेरा दोस्तों टीम होने वाला है। ये फाइनल टीम नहीं है दोस्तों, फिर आपको बोल रहा हूँ फाइनल टीम पिच रिपोर्ट आने के बाद ही दोस्तों मैं यहाँ पे बनाऊंगा और लाइन आउट होने के बाद ही फाइनल टीम जो दोस्तों मैं आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर दूंगा, तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो। तो गाइस ये था आज का छोटा सा वीडियो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलता हूँ अगले वीडियो में, बाय बाय, जय हिंद।